नमस्कार दोस्तों मैं अतापन बासपोर आप सब का स्वाकत करता हूँ मेरे चैनल तेजस गेर पे और आप वीडियो की बात करते हैं तो आज का वीडियो होने वाला है अन्बॉक्सिंग एक बहुत ही महत्वपूर्ण एसुजिस के उपर जो हर बाइकर का नीड है आप नीड कह लीजिए या सरकारी नियोमों के अनुसार वो जरूरी होता है नहीं तो फाइन लग सकता है और सेफ्टी के लिए भी बहुत ही इंपोर्टन है जी हां मैं हेलमेट के बारे में बात कर रहा हूं तो आज मैं अन्बॉक्सिंग करने वाला हूं एक बहुत ही खुप्सूरत और ट्रेंडिंग टाइप हेलमेट की जो वेगा कंपनी के तरफ से है और यह हेलमेट मेरे भाई के दुकान में है आप लोगों को अगर दी ओर्डर करना है तो डेस्क्रिप्शन बॉक्स में जाईए वहां नीचे उनका वाट्सअप नंबर दिया हुआ है आप उनसे सब्सक्राइब देंगे जिहां बस यही है कि सीओडी नहीं है तो आपको पेमेंट करके लेना पड़ेगा तो चलिए फटाफट वीडियो शुरू कर लेते हैं तो यह है वो हेलमेट जिसके बारे में मेरे जो दुकांदार भाई है यानि कि मेरे भाई है वह बोल रहे थे कि काफी खुश्रूत है और यह सिंस 1982 देख लीजिए यह वेगा कंपणी का है और यहां देखिए मेड इन इंडिया यह उल्टा में दिखा रहा है मैं आपको सीधा करके दिखाता हूं यह देखिए मेड इंडिया लिखा हुआ है जब कुछ मेड इंडिया होता है ना तो बहुत ही गर्व सा फील होता है तो बॉक्स में आगे क्या है थोड़ा यह भी देख लेते हैं यह मॉडल का नाम गोल्ट है और यह ब्लैक कलर में है ठीक है ना और यह एल साइस का है और एक ही पीस है इसमें क्वाइंटिटी में इसका MRP दियावा है 1799 याने की लगबग 1800 और यह 25 जनवरी 2022 का मेनुफेक् गहीं हैю को आख डएगा तो यह है हमारा हल मठ है देख रहों इसका चमक देख रहे हो इसक़ास्व विनिशिग है जो चलों फिनिशिग है कापी बैतरी ओनुक्स्थ क्वालाइटी का्ट पेस्ट क्वालीटिक है एक दम स्मूद्स बर्टर की तरह स्मूद्स क्हारत कि पहले आप इसका एक कि हर तरफ का लुक इसका भ्यूब ले लीजिए यह इसका फ्रंट लुक है ये इसका ऊपर का लुप यह साइड लुक है कि यहां पर राइट साइड का लुक है देखे यहां पर Dad blind भी लिखा हुआ है इसका जो मॉडल और यह इसका वाइजर है यह देखें यह एक बार में नहीं खुल रहा है यह अटक अटक के खूल रहा है तो इसको आप जितना जरुत है उतना खोल के आप रख सकते हैं आपको अगर दी हाफ खुला चाहिए तो हाफ में रख सकते हैं थोड़ा सा में खुला चाहिए तो थोड़ा सा में रख सकते हैं पूरा खुलना है तो पूरा में रख सकते हैं इसका वो एक वहां पे बनाया हुआ है कि ये एक बर में पूरा नहीं खुलेगा और ये इसका ले इसका नाम बनी दिया हुआ है और ये ग्राफिक्स में है और इसका नियोन कलर में ब्लू में, ब्लैक में, नियोन में वाइट में बहुती खुबसूरत लग रहा है आजकल के जो बाइकर से जो KTM चलाते हैं या R15 चलाते हैं उनको ये हैलमेट इस तरह के helmet बहुत ही पसंद आते हैं तो यहां देखिए एक चीज यहां पे थोड़ा सा technology के भी बात कर लेते हैं यहां से थंडी हवा घुशने के लिए है यह दोनों तरफ है उपर के ओर और अंदर का जो गरम हवा है यहां से बाहर निकलेगी यह इसका exhaust बोल सकते हैं जैसे हमारे बाइक में exhaust या silencer जो बोलते हैं हम लोग exhaust होता है उसी तरह इस helmet में भी exhaust दिया हुआ है और यह है इसका अंदर का लूग तो अंदर का लूग भी काफी बहतरीन है यह डबल पैडिंग टाइप का दिया हुआ है यह कुर्शन भी बहुत ही स्मूध है छूके भी बहु फोन करो या वर्टसप करो भाई यहां से shipping कर देंगे ओल अबर इंडिया shipping है तो कोई दिक्कत नहीं होगा आप कहीं पर भी मंगवा लो बस यह है कि COD यहां से provide नहीं किया जा रहा है तो आपको cash में ही payment करना पड़ेगा पहले आप payment करेंगे फिर यहां से सामान भेज दिया जाएगा by post और यहां पर भी एक चीज़ देख लिए इसको आप फोल भी सकते हैं यहां से भी आपका ठंडी हवा घुश सकती है यहां से ठंडी हवा घुशेगी तो बाइक चलाते वाग होता ह है ना कि अंदर helmet प्एंथे पैंथे थोड़ा मुंह घरम हो गया हो both में पुरा गर्मी लग रहा हो तो यहां से थोड़ा-thोड़ा अच्छा लगा होगा और हां आप सबसे मेरा एक रिक्वेस्ट रहेगा कि प्लीज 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 आप जब भी बाइक चलाए तो हेलमेट पहन करी चलाए तो अगर इजी आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों में शेर कीजिए और किसी को purchase करना है तो description box में भाई का number दिया हुआ है आप उनसे contact कर लीजिए और अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए have a great day like, subscribe and click the notification bell. Thanks for watching